नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूँ अपने सभी प्रिय दर्शकों का। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। 4 दिसंबर 2022 का राशिफल लेकर मैं आपके समक्ष हूँ। यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। शुरुआत करते हैं सुबह के संक्षिप्त पंचांग से। सूर्योदय होगा छह बज के सत्तावन मिनट पर, सूर्यास्त होगा पाँच बज के तेईस मिनट शाम को। नक्षत्र है शनिवार, रविवार, तिथि शुक्ल पक्ष द्वादशी, चंद्र राशि मेष, अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बज के उनचास मिनट ए एम से बारह बज के इकतीस मिनट पी एम, राहु काल चार बज के पाँच मिनट पी एम से पाँच बज के तेईस मिनट पी एम तक। यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। आज मोक्षदा एकादशी का पारण है। आज मोक्षदा एकादशी पर हमें क्या कथा सुननी चाहिए, ये सब भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा ताकि आपका भी कल्याण हो सके। यानी आज मोक्षदा एकादशी का व्रत खत्म होगा। मेष राशि, आज सप्ताह का सर्वश्रेष्ठ दिन है। निश्चित रूप से आप समाज में मान सम्मान की प्राप्ति पाएंगे। व्यापारियों को निश्चित रूप से अनेक लाभ होगा। शेयर मार्केट में धन का निवेश कर सकते हैं, लेकिन आज तो संडे है तो निवेश नहीं कर पाएंगे, उसकी प्लानिंग कर सकते हैं। आप आत्मनिर्भर होंगे। कुल मिलाकर प्रसन्नतादायक दिन रहेगा। सभी महत्वपूर्ण निर्णय सोच समझ कर लें। वृषभ राशि, आपका खर्चा बढ़ेगा, खर्चा थोड़ा ज़्यादा हो सकता है। व्यर्थ के धन खर्च से बचिएगा वरना परेशानी होगी। आपके छोटे भाई बहन से थोड़ी तू तू मैं मैं हो सकती है। जीवन साथी से संबंधों में कड़वाहट आ सकती है। स्वयं पर नियंत्रण रखें, व्यर्थ के वाद विवाद से बचें और अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। मिथुन राशि, आपका खर्चा बढ़ेगा। आज का दिन आय और व्यापार के लिए सामान्य रहेगा। प्रेम संबंध में सुधार होगा। लंबी यात्राएं रद्द होंगी। विद्यार्थी हैं तो पढ़ाई लिखाई में मन लगेगा। होमवर्क पूरा करेंगे। घर खरीदने की योजना बना रहे हैं तो लाभ मिलेगा। कर्क राशि, आपकी कार्य स्थिति में सुधार होगा। आप अपनी चिंताओं से मुक्ति पाएंगे। आपके स्वास्थ्य में सुधार होगा। आपको ऐसे महत्वपूर्ण लोगों का साथ मिलेगा जो आपकी कार्य स्थिति को सुधार सकते हैं। आपकी माताजी के स्वास्थ्य में का समुचित ध्यान दें। विद्यार्थी अध्ययन कार्य में एकाग्रचित होंगे। आपको जीवन साथी के नाम पर संपत्ति प्राप्त होगी। आप अपने कार्य में व्यस्त रहेंगे, रोमांटिक रहेंगे। जीवन साथी के साथ आनंद में वक्त बिताएंगे। सिंह राशि, आज विद्या प्राप्ति के लिए दिन ठीक है। उम्मीद से अधिक धन कमाएंगे, लाभ होगा। दिन शुभ है। भाग्य का साथ मिलेगा। आपके जीवन साथी से रिश्ते बिगड़ सकते हैं, सावधान रहें। आपकी संतान आपको शुभ समाचार सुनाएगी। कोई पुरस्कार आपको मिल सकता है। स्वास्थ्य सामान्य रहेगा, लेकिन कुछ मानसिक परेशानियां बनी रहेंगी। कन्या राशि, वाहन चलाते समय, सड़क पर चलते समय सावधानी रखें, वरना कोई दुर्घटना हो सकती है। जीवन साथी से तालमेल बनाए रखें। अनावश्यक तनाव हो सकता है जीवन साथी से या प्रेम संबंधों में अनावश्यक वाद विवाद से बचे। किसी अशुभ समाचार के मिलने से थोड़ा सा मूड खराब होगा। प्रेम संबंध में तू तू मैं मैं चलती रहेगी। तुला राशि।
आज का दिन जीवन साथी का साथ और सहयोग प्राप्त करने के लिए बहुत उत्तम है। आपको एक दूसरे का साथ मिलेगा। पढ़ाई लिखाई बच्चों की ठीक रहेगी, होमवर्क पूरा करेंगे। व्यापार में साझेदारी में लाभ होगा। जमा पूंजी बढ़ाने का दिन है, परंतु शेयर मार्केट, जुआ, सट्टा, शॉर्टकट से पैसे के बारे में सोचिएगा भी नहीं। स्वास्थ्य ठीक रहेगा। खाने पीने के मामले में सावधान रहे। रोजाना नियमित व्यायाम करें, दवाएँ वक्त पर लें। वृश्चिक राशि, आज विद्या में सफलता प्राप्ति का दिन है। नौकरी करने वाले लोग अपना कार्य पूर्ण आत्मविश्वास के साथ करेंगे। मन अच्छा रहेगा, आपके मन में प्रसन्नता, उत्साह बना रहेगा। किसी पारिवारिक या सामाजिक उत्सव में भाग लेंगे। व्यापारी लोग व्यापार में उन्नति के उद्देश्य से किसी लंबी यात्रा पर जाएंगे। खेल कूद में आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आप पढ़ाई लिखाई भी करेंगे, खेल कूद भी अच्छा करेंगे। धनु राशि, आज का दिन विद्या में सफलता प्राप्ति के लिए अच्छा है। नौकरी करने वाले लोग अपना कार्य पूर्ण आत्मविश्वास के साथ करेंगे। सेहत ठीक रहेगी, मन में प्रसन्नता, उत्साह बना रहेगा। किसी पारिवारिक या सामाजिक उत्सव में भाग लेंगे। व्यापार के लिए आपकी यात्राएं होंगी, यात्राएं लाभकारी रहेंगी। मकर राशि, आज का दिन आप तनाव और समस्याओं से मुक्ति पालेंगे। आपके परिवार में मित्रों का साथ होगा, परिवार के लोगों का और मित्रों का साथ होगा। किसी सामाजिक कार्यक्रम में शिरकत कर सकते हैं, कोई नया वाहन इत्यादि खरीद सकते हैं। आपके संबंध आपकी माता जी से शुभ बने रहेंगे। कुंभ राशि, आज थकान और आलस के शिकार होंगे। आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी। आपके द्वारा लिया गया हर एक कठिन निर्णय आपसे कठिन मेहनत कराएगा। आपको धन कठिन मेहनत से प्राप्त होगा। जीवन साथी से रिश्ते मधुर बने रहेंगे। संतान की ओर से शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। विद्यार्थी अपने उद्देश्य में सफल रहेंगे। मीन राशि, आज जोश और हिम्मत से कुछ ऐसे काम करेंगे जो बहुत मुश्किल होंगे। यात्राएं सामान्य रहेंगी। स्वास्थ्य के प्रति सावधान रहें। वाहन वगैरह सावधानी पूर्वक चलाएं। वाहन चोरी होने का भी डर है। कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट ना करिएगा। आपके संबंध जीवन साथी से तनावग्रस्त रहेंगे। घर में कलह कलेश रहेगा। आज मोका मोक्षदा एकादशी का पारण है, तो मोक्षदा एकादशी की वो कौन सी कथा है जिसको सुनने मात्र से कष्ट भाग जाते हैं? पौराणिक कथा है। गोकुल में बै-, बैखानस नाम का एक राजा रहता था। उसने एक दिन सोते सोते सपने में देखा कि उसके पिताजी नर्क में थोड़ा परेशान हैं, मतलब, मतलब यात्राएं भोग रहे हैं। तो सुबह जब उसकी नींद खुली तो चिंतित हो गया। तो उसने अपने राज्य के जो विद्वान, पंडित, पुरोहित जो भी लोग थे उनको बुलाया और उसको अपने, उनको अपने सपने की सारी बात कहानी सुनाई और पूछा कि भाई ऐसा क्यों है, उपाय बताएं। तो उन्होंने सारे जो विद्वान थे उन्होंने कहा कि कुछ ही दूरी पर पर्वत ऋषि का एक आश्रम है, वहाँ चलते हैं, वही सब कुछ बता पाएंगे कि ऐसा कष्ट उन्हें क्यों मिल रहा है।
तो सब लोग गए, राजा भी गया और ऋषिगण भी गए, विद्वान भी गए। पर्वत ऋषि को प्रणाम करके उन्होंने अपनी, राजा ने अपनी पूरी कहानी सुनाई, बात बताई। तो उन्होंने कहा कि अच्छा, उन्होंने अपने मतलब क्या कहते हैं ना, आंखें बंद करके अंतर ध्यान लगाकर ऋषि जी ने वो देखा कि उनके पिताजी नरक में क्यों हैं। तो उन्होंने बताया राजा को कि उन्होंने आ, क्या कहते हैं, वासना विलासिता में आकर किसी एक स्त्री को से प्रेम किया उसके, और फिर और लेकिन आ, जो उनकी असली पत्नी थी, दूसरी पत्नी थी, उनका सही तरीके से पालन पोषण नहीं किया, उनका मृत्यु के बाद क्रियाक्रम वगैरह नहीं किया, तो जिसकी वजह से वो ये इस दंड की सजा भोग रहे हैं नरक में। तो राजा ने कहा कि अब इसका कोई उपाय बताएं, अब क्या किया जाए, अब जो ऐसा उपाय बताएं जिससे मुक्ति मिल जाए। तो राजा जी को ऋषि जी ने कहा कि आप मोक्षदा एकादशी का व्रत रखें, विधि पूर्वक रखें, नियम पूर्वक रखें और विधि विधान से रखने के बाद इसका जो पुण्य का संकल्प है वो अपने पिताजी के नाम पर लें कि आपके पिताजी को मोक्ष की प्राप्ति हो, स्वर्ग की प्राप्ति हो। तो राजा ने व्रत रखा विधि पूर्वक और एकदम श्रद्धा से, मन से और नियम पूर्वक, और जो संकल्प लिया उसमें ये कहा गया कि इस व्रत का जो पुण्य है वो मेरे पिताजी के ऊपर लागू हो। तो ऐसा ही हुआ और उनको मुक्ति मिल गई और वो स्वर्गलोक की तरफ चले गए। तो भगवान विष्णु ने ये कहा कि जो भी मोक्षदा एकादशी का व्रत रखेगा या इस दिन हमारी भक्ति करेगा, यानी ईश्वर की भक्ति करेगा और कुछ दान पुण्य करेंगे, तो उनको मेरा आशीर्वाद बना रहेगा और उनको कभी नर्क की यातना भोगने को नहीं मिलेगी। वो आगे हमेशा मेरे चरणों में स्थान प्राप्त करेंगे, मेरा आशीर्वाद मिलेगा और उनको कोई जीते जी भी कष्ट नहीं होगा और बाद में भी कोई कष्ट नहीं होगा। तो आप सभी लोग जब आगे अगले दिसंबर में या जब भी मोक्षदा एकादशी आएगी तो इसका विधिवत व्रत रखिए और साल में अलग अलग एकादशी आती है उनका भी व्रत रख के अलग अलग प्रकार के पुण्य प्राप्त किए जा सकते हैं। तो आप लोगों को मोक्षदा एकादशी वाले दिन या उसके जब तक वो एकादशी रहती है तब तक आप लोग दान पुण्य करें, व्रत रखें और ईश्वर से प्रार्थना करें, आपका भी कल्याण होगा। आप लोग अगर अपनी जन्म कुंडली बनवाना चाहते हैं तो दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। नमस्कार।